अर्नब के घर में लगी आग। अर्नब के अपने रिपोर्टरों और पत्रकारों ने बताया, अर्नब गोस्वामी को बहुरुपिया। कहा, रिपब्लिक टीवी में हमें बंधुआ मजदूर बनाकर रखा गया है। हमारे हाथ पैर बंधे हुए हैं और हमारी ज़ुबान बंद है। दरअसल सोशल मीडिया पर एक पत्र खूब वायरल हो रहा है। दावा किया जा रहा है कि यह पत्र रिपब्लिक टीवी के रिपोर्टरों और पत्रकारों ने लिखा है, जिसमें डर है, दर्द है, दुख है और आज के दौर में भी बंधुआ मजदूर हो जाने की कहानी भी। हम आपको वह पत्र सुनाने जा रहे हैं, इसको पूरा सुनिएगा और उस प्रताड़ना को महसूस कीजिएगा कि कैसे अर्नब गोस्वामी और उसका चैनल अपने ही कर्मचारियों को गुलाम बना रखा है। इस पत्र में लिखा गया है कि हम रिपब्लिक टीवी के युवा पत्रकार इस देश को बदलने के सपने के साथ इस चैनल से जुड़े थे। बाकी लोगों की तरह हमने भी एक व्यक्ति की बातों पर विश्वास किया जब उसने भारत की बात की। आपने टीवी पर 24 घंटे एक आदमी की आवाज सुनी। हम जैसे लोगों ने ही उस आवाज में जान फूंकी। हमने वो सब कुछ किया जो एक नौकरी और प्रोफेशनलिज्म के नाम पर हमसे कहा गया और अब भी हम वो सब कर रहे हैं। स्वतंत्रता लोकतंत्र का मूल है और पत्रकारिता की तो आत्मा भी है। दुर्भाग्य से जिस दिन हम इस संगठन में शामिल हुए उसी दिन हमसे हमारी स्वतंत्रता पूरी तरह छीन ली गई। अनगिनत गालियों का सामना करना पड़ा। एक जहरीले माहौल में काम करने और नैतिक पत्रकारिता के हर नियम को तोड़ने के अलावा दूसरा विकल्प इस महामारी से ग्रस्त मीडिया इंडस्ट्री में बेरोजगार हो जाना था। हम में से अधिकांश को अपने परिवार और करियर के लिए एक ही विकल्प चुनना पड़ा। उम्मीद थी एक दिन जब समय सही होगा हमें इस गलती को सही करने और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, और ऐसा हुआ भी। इस साल की शुरुआत में चीजें बदलनी शुरू हुई। हम में से कुछ लोगों को आखिरकार एक नए समाचार चैनल में जाने का अवसर मिला। हमारे साथ जो भी हुआ, हमारी जो भी शिकायतें थी, हमने उसे भुलाकर अपने पेशे और प्रतिबद्धता का सामना करते हुए इस्तीफे और नोटिस की उचित प्रक्रिया का पालन करने का फैसला किया। जिन लोगों को उनके ऑफर लेटर मिल गए, उन्होंने सबसे पहले अपना इस्तीफा दिया, जबकि बाकी लोगों ने अपने ऑफर लेटर का इंतजार किया। जैसे ही इस्तीफे का पहला सेट एचआर तक पहुंचा, रातों रात चैनल के मैनेजमेंट ने हमारा कॉन्ट्रैक्ट बदल दिया। नोटिस की अवधि 180 दिन यानी 6 महीने कर दी। सभी मौजूदा कर्मचारियों को इस नए समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए कहा गया और आदेश का पालन न करने और सूचना लीक करने पर कठोर कानूनी कार्रवाई की धमकी दी गई। रिपब्लिक के पत्रकारों द्वारा लिखे इस पत्र में आगे कहा गया है, भारत के टीवी न्यूज इंडस्ट्री में छह महीने की नोटिस अवधि एक अनसुनी कहानी जैसी है, वो भी सामान्य स्तर के एडिटोरियल कर्मचारियों के लिए, जिनमें रिपोर्टर और प्रोड्यूसर भी शामिल है। हमारी नौकरी ज्वाइन करने के समय हम में से किसी को भी 180 दिन वाले अनुबंध पर हस्ताक्षर करने के लिए नहीं कहा गया था।
साफ है कि यहाँ का प्रबंधन अच्छी तरह से समझता है कि कोई दूसरा मीडिया संगठन छह महीने की नोटिस के साथ किसी को नौकरी नहीं ऑफर करेगा और यहाँ के पत्रकारों के पास यहाँ काम करने के अलावा एकमात्र विकल्प होगा। कोरोना काल में बेरोजगार हो जाना। ये नया कॉन्ट्रैक्ट हमें अस्थायी रूप से बंधुआ मजदूर बनाने के लिए बनाया गया। इसलिए आज हम आप सबके सामने बिना अपने नाम और अपनी पहचान के आए हैं। हम सब आपसे इंसानियत के नाते मदद की अपील करते हैं। हमारे हाथ पैर बंधे हुए हैं, हमारी जुबान बंद है, हम मजबूर है, लेकिन आप लोग नहीं। हमारी विनती है कि इस मुद्दे पर बोलिए, लिखिए, बात कीजिए, हमारी बड़ी मदद होगी। दूसरे मीडिया संगठनों से अनुरोध है कि अगर कोई पत्रकार आज के समय छह महीने की नोटिस अवधि मांग रहा है तो ये उसकी चॉइस नहीं है, यह आधुनिक समय की गुलामी है और इसके पीछे वो ताकतवर बहुरूपिया छिपा है जो हर समय भारत की बात करता है। धन्यवाद। रिपब्लिक टीवी के प्रताड़ित पत्रकार। ऐसे में अर्णब गोस्वामी के चैनल में पत्रकारों को गुलाम बनाए जाने पर आप क्या सोच रहे हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताएं और Khabar अड्डा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें।